बरसात का मौसम हो या आपको झटपट कुछ चटपटा और टेस्टी कुरकुरे वड़ा खाने का मन करे तो आप इस साउथ का बहुत ही टेस्टी Chana dal vada की रेसिपी को आप एक बार ट्राई कर सकते हैं। घर पे मिलने वाले सिंपल चीज़ों से बन जाता है, बहुत ज़्यादा कुरकुरे और टेस्टी बनता है। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, लास्ट तक देखें। इसके साथ हम बनाएंगे ना बहुत ही डिलीशियस coconut chutney, जो इस वड़े के साथ बहुत ही बढ़िया लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं delicious south special chana dal vada. तो इसके लिए ना आपको यहाँ पे लेना है चना दाल। तो मैंने चने दाल को ना अच्छी तरह से वॉश करके चार घंटे के लिए सोक कर लिया है। देखिए ये आसानी से टूट जा रहा है। इस बोल से मैंने एक कप कटोरी को मैंने यहाँ पे चने दाल को भिगो कर रेडी कर लिया है। तो यहाँ पे इस स्टेज पे आपका अच्छे से चना सोख हो जाना चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसमें से पानी को आपको बहुत अच्छे से निकाल देना है, बिल्कुल भी पानी इसमें नहीं रहना चाहिए। तो मैंने इसे डाल दिया एक छन्नी में। आप चाहें तो कॉटन के कपड़े से भी इसे छान सकते हैं ताकि इसका जो पूरा पानी है ना वो सब निकल जाए। तो यहाँ पे हमें पानी का यूज नहीं करना है। तो चने दाल में से अब हम क्या करेंगे ना, इसमें से कुछ तीन बड़े चम्मच चने दाल को हम निकाल लेंगे। इसका यूज ना हम आगे करने वाले हैं, इससे इस वड़े का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो इसे निकालना ना आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो अब आपको लेना है एक बड़े साइज का मिक्सी जार और इसमें आपको अपने सारे चने दाल को डाल देना है। पानी इसमें बिल्कुल भी ना रहे, इस बात का आप ध्यान रखिए। और यहाँ पे ना आपको इसे कोर्सली ग्राइंड करना है। तो मिक्सी को आप थोड़ा सा चलाइए, फिर बंद करिए, थोड़ा चलाइए। देखिए यहाँ पे ये बहुत ही कोर्सली अभी ग्राइंड हुआ है। ऊपर अभी साबुत दाल बची हुई है, जिसे हम कुछ एक दो सेकंड के लिए फिर से हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। आपको यहाँ कोर्सली करना है, बिल्कुल चने दाल का पेस्ट नहीं बनाना है। मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे देखिए कुछ दाल जो है खड़े हैं, कुछ दरदरे से हैं। इस तरीके से आप चने दाल को पीसेंगे ना तो आपका वड़ा बहुत ही बढ़िया बनेगा, इसलिए आप मिक्सी जार को बहुत ज़्यादा ना चलाएं। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है पूरे दाल को एक बड़े से बोल में। अब हम ना इसके लिए एक और टेस्टी मसाला बना लेते हैं। तो इसके लिए आप लेना है एक चम्मच, छोटी चम्मच से जीरा, एक चम्मच सौंफ, इसके साथ ही आप डाल दीजिए हरी मिर्च, तीन डाला मैंने तीखी वाली, अदरक, इसको बिल्कुल भी स्किप ना करें। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स आपको डालना है यहाँ पे कोरिएंडर का सीड यानी साबुत धनिया, एक से सवा चम्मच, दस से बारह आपको यहाँ पे काली मिर्च का दाना डाल देना है, दो लौंग डाली, काली मिर्च से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। और इसको भी ना आपको कोर्सली ग्राइंड करना है। इसको यहाँ पे आप पानी बिल्कुल भी ना डालें। देखिए किस तरीके से हमने ग्राइंड किया है, ऐसा ही आपका ये मसाला ग्राइंड होना चाहिए। तो इस पूरे मसाले को ना अब हम अपने चने दाल में डाल देंगे। इसके साथ ये बहुत बढ़िया लगता है, हर बाइट में जब ये खड़े मसाले आते हैं ना मुंह में तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो अब आप इसमें डाल दीजिए चने दाल को, जिसको हमने पहले निकाला है ना वही चना दाल आपको यहाँ पे डाल देना है। और आप डाल दीजिए यहाँ पे तीखे के लिए रेड चिली फ्लेक्स। आप यहाँ पे कूट के लाल मिर्च भी डाल सकते हैं अगर आपके पास फ्लेक्स नहीं है तो। हींग ज़रूर डालें आप, क्योंकि ये पाचन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। और आपको डालना है यहाँ पे प्याज बारीक कट के, तो मैंने मीडियम साइज के प्याज को बारीक करके डाला है। बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स करी पत्ता, इससे एक अच्छा सा टेस्ट आता है, तो इसको भी बारीक चॉप करके डाल दीजिए। और आप डाल दीजिए इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। मैं यहाँ पे डालूँ थोड़ा सा हल्दी का पाउडर, वन फोर टी स्पून, इससे ज़्यादा आप ना डालें। नमक अपने स्वाद के अनुसार आप यहाँ पर डाल दीजिए।
तो बस हम इन चीज़ों को ना अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो हाथ के हेल्प से या फिर इसे स्पून से भी आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो इसको आपको ऐसे बॉल्स बना लेने हैं, बहुत ही ईजिली बाइंड हो जाता है। तो आपको ना ऐसे छोटे बॉल्स बनाने हैं, बहुत ज़्यादा बड़े आप ना करें। इसके बाद आप ना हथेलियों के बीच में रख के ऐसे प्रेस कीजिए, इससे ये बहुत अच्छे से फ्लैट हो जाएगी, यानी टिक्की का शेप ले लेगा। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं करना है और बहुत ज़्यादा पतला नहीं। ये शेप जो है बिल्कुल परफेक्ट है वड़े के लिए। तो ऐसे ही आपको अपने सारे वड़े को बना के रेडी कर लेना है। एक कप दाल में ना आप इतने वड़े बना के आराम से तैयार कर सकते हैं। तो अब हम चटनी बना लेते हैं ना। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है सूखा नारियल, मैंने लिया है। आपके पास आप चाहें तो पानी वाला नारियल भी ले सकते हैं। और आपको डालना है लहसुन, हरी मिर्च और यहाँ पे आपको डालना है रोस्टेड चना दाल। तो मैं यहाँ पे तीन से चार चम्मच आप डाल दीजिए। यहाँ पे आपको पानी डाल देना है। तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप से कम पानी डाला है और थोड़ा सा आपको यहाँ पे सॉल्ट डाल देना है। बस इसको आप अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिए। यहाँ पे देखिए अच्छे से ग्राइंड नहीं हुआ है तो मैंने थोड़ा सा और पानी डाल दिया और फिर से मैं इसे ग्राइंड कर लूँगी। बहुत ही स्मूथ आपका ये चटनी बन जाता है। तो आपको इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। इसके बाद आपको एक किसी भी बोल में आपको यहाँ पे इसे ट्रांसफ़र कर लेना है। तो हमारे यहाँ पे चटनी तो हमने पीस के रेडी कर लिया है। अब हम इसके लिए तड़का बना लेते हैं। तो इसके लिए आपको ना एक पैन ले लेना है, इसमें डालना है आपको ऑयल। सरसों तेल का आप यूज ना करें, रिफाइंड ऑयल डालें। यहाँ पे डाल दीजिए राई। राई को अच्छे से चटकने दीजिए। इसके बाद आप डाल दीजिए हाफ टी स्पून उड़द का दाल और इसके चटकने के बाद आपको डालना है सूखी हुई लाल मिर्च। मैंने दो डाला है, आप अपने चॉइस के हिसाब से ना यहाँ पे डाल सकते हैं। थोड़ा सा करी पत्ता। गैस की फ्लेम को ऑफ करने के बाद ही आपको करी पत्ता डालना है। इसके बाद इस तड़के को आपको अपने चटनी के ऊपर डाल देना है। बस आप इनको मिक्स कर लीजिए। इस वड़े के साथ इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। इजी सी कोकोनट की चटनी है, आप इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे ना मैंने अब ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। वड़े को आप जब डालें ना तेल में तो आपका तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए। हाई फ्लेम पे आप तेल को गर्म कर लीजिए। देखिए अच्छे से तेल हमारा गर्म है, तब आपको यहाँ पे वड़े को डालना है। जितना कढ़ाई में आए उतना आप डाल दीजिए। इसे आप कुछ देर के लिए हाई फ्लेम पे छोड़ दीजिए पकने के लिए। हल्का सा क्रिस्प हो जाए ना तब गैस की फ्लेम को आप मीडियम कर दीजिए, यानी कि एक मिनट के बाद आप मीडियम कर दीजिए और मीडियम फ्लेम पे इसे आप अच्छे से सेकिए। जब आपको लगे कि इसे पकने में बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा है तब आप हल्का सा गैस की फ्लेम को हाई करें और फिर जब तेल आपका टेम्परेचर अच्छा हो जाए तो फिर डाउन करके यानी मीडियम पे आप इसे फ्राई कर लीजिए जब तक ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए। तो आपको इसे दोनों साइड टर्न करते हुए इसे अच्छे से क्रिस्प होने तक पका लेना है। हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना तले, नहीं तो ये ऊपर से जल्दी बर्न हो जाएगा और अंदर से ये कच्चा रह जाएगा। तो इस बात का आप ध्यान रखिए। तो यहाँ पे मैंने वड़े बना लिए हैं, तो आपको ऐसे निकाल लेना है। ये वड़े बहुत ही झटपट बन जाते हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पे हम प्लेट में सर्व कर देंगे। गर्मा गर्म आप सर्व कीजिए। तो इस रेसिपी को फ्रेंड्स एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और यहाँ पे आप इसके ऊपर डाल दीजिए थोड़ा सा फ्राई किया हुआ करी पत्ता और हरी मिर्च, जिससे इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, bye bye.